हेलो एवरीवन, आइए देखते हैं इस वीडियो में कि छोटे छोटे पैराग्राफ्स जो कि इंग्लिश में लिखे हुए हैं उनको अगर हम हिंदी में ट्रांसलेट करें वर्ड टू वर्ड तो उनको हिंदी में कैसे ट्रांसलेट किया जाता है। प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। पंडित जवाहरलाल नेहरू ये नाम है। Pandit Jawaharlal Nehru was, was means था या थे, द फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर प्रथम प्रधानमंत्री, ऑफ मीन्स का, की या के, अवर कंट्री हमारा देश या हमारे देश या हमारा मुल्क। अब इसको सही करके बोलेंगे, पंडित जवाहरलाल नेहरू हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री थे। आगे है ही वाज वह थे, द ओनली सन इकलौते पुत्र, ऑफ हिज पेरेंट्स अपने माँ बाप के, अपने माता पिता के। अब सही करके बोलें, वो अपने माता पिता के इकलौते पुत्र थे। हिज फादर यानी उनके पिता, सेंट हिम उन्हें भेजा, यानी उनके पिता ने उन्हें भेजा, टू इंग्लैंड इंग्लैंड को, फॉर हायर एजुकेशन, फॉर का मतलब होता लिए, किस लिए, हायर एजुकेशन के लिए यानी उच्च शिक्षा के लिए। उनके पिता ने उन्हें उच्च शिक्षा के लिए इंग्लैंड भेजा। ही रिटर्न, ही रिटर्न मतलब वो वापस हुए या वापस आए या लौट कर आए, टू इंडिया भारत को, क्या करने के बाद, after completing studies, after means बाद में, कंप्लीटिंग पूरा करके, स्टडीज़ मतलब अपनी पढ़ाई लिखाई, वो अपनी पढ़ाई लिखाई करने के बाद वापस भारत को आए या भारत लौटे। आफ्टर सम टाइम कुछ समय के बाद, सम टाइम यानी कुछ वक्त या कुछ समय, आफ्टर मीन्स बाद में, कुछ वक्त के या कुछ समय बाद, ही स्टार्टेड स्ट्रगल उन्होंने शुरू कर दिया, स्ट्रगल कहते हैं संघर्ष, किस लिए, for the freedom of the country, for the freedom यानी आज़ादी के लिए, किसकी आज़ादी के लिए, ऑफ द कंट्री यानी देश की आज़ादी के लिए। कुछ समय बाद उन्होंने देश की आज़ादी के लिए संघर्ष करना शुरू कर दिया। अगला paragraph, Ashoka was a famous king. Ashoka मतलब अशोक, वाज मीन्स था या थे या थी, अ फेमस किंग एक मशहूर राजा, अशोका एक मशहूर राजा था।
His capital यानी उसकी राजधानी वाज पटना, पटना थी, उसकी राजधानी पटना थी। He loved his people very much. He loved वह प्यार करता था या प्रेम करता था, किससे? His people अपने लोगों से, मतलब अपनी प्रजा से। वेरी मच बहुत ज़्यादा, वो अपनी प्रजा से बहुत ज़्यादा प्यार करता था। He did many works, did second form है डू की, उन्होंने बहुत सारे काम किए, यानी उस राजा ने, अशोक की बात हो रही है, उसने या उन्होंने बहुत सारे काम किए। For the welfare of his people, welfare कहते हैं भलाई को, ऑफ his people अपनी प्रजा की भलाई के लिए उन्होंने बहुत सारे काम किए। After the conquest of Kalinga, conquest कहते हैं विजय, जीत को, कालिंगा की जीत के बाद he began to hate war, उसने शुरू कर दिया क्या करना, टू हेट वार यानी युद्ध से नफरत करना। कालिंगा की विजय के बाद उसने युद्ध से, लड़ाई से नफरत करना शुरू कर दिया। He worked for the good of all throughout his life. He worked उसने काम किया, for the good of all सबकी भलाई के लिए, सबके अच्छे के लिए, थ्रू आउट हिज लाइफ अपनी पूरी ज़िंदगी, यानी पूरी ज़िंदगी या जीवन भर उसने सबके अच्छे के लिए काम करना मतलब काम किया। Even his enemies praised him, यहाँ तक कि, इवन मीन्स यहाँ तक कि, his enemies उसके दुश्मन बहुत सारे, यानी एनिमीज मतलब प्लूरल है ये, प्रेज्ड हिम, प्रेज कहते हैं तारीफ करने को, प्रेज्ड सेकंड फॉर्म है, हिम मतलब उसकी, यहाँ तक कि उसके दुश्मनों ने भी उसकी तारीफ की, उसकी प्रशंसा की। Next paragraph, postman is a useful servant of society. Postman कहते हैं डाकिए को, इज का मतलब होता है है, ए का मतलब होता है एक, यूजफुल का मतलब होता है उपयोगी या लाभदायक, सर्वेंट कहते हैं सेवक या नौकर को, ऑफ सोसाइटी समाज का, यानी डाकिया समाज का एक उपयोगी सेवक होता है। He is a laborious worker, he is a यानी वह है एक, लेबोरियस वर्कर मेहनती कार्यकर्ता, वह एक मेहनती कार्यकर्ता है या होता है। देयर आर मैनी मैसेजेस, बहुत सारे अनेकों संदेश होते हैं, ऑफ हैप्पीनेस एंड सोरोज, खुशियों के और गमों के, सुख के और दुख के, इन हिज बैग, उसके थैले में। यानी उसके थैले में अनेकों मैसेजेस होते हैं सुख और दुख के। या ऐसे बोल सकते हैं कि उसके थैले में सुख और दुख के अनेकों संदेश होते हैं। किसके रूप में होते हैं वो? पत्र के रूप में। ही मेक्स समबडी वीप, वो किसी को रुलाता है, एंड समबडी लाफ, और किसी को हंसाता है, थ्रू द लेटर्स, खतों के द्वारा, पत्रों के द्वारा। यानी वो पत्रों के, खतों के द्वारा किसी को रुलाता है और किसी को हंसाता है। समटाइम्स, समटाइम्स का मतलब होता है कभी कभी, he becomes the centre of our hope and anxiety, कभी कभी वो बन जाता है, द सेंटर मीन्स केंद्र बिंदु, ऑफ our hope हमारी उम्मीद का, एंड एंग्जाइटी मतलब इसका मतलब होता है चिंता, यानी कभी-कभी वो हमारी उम्मीद और चिंता, परेशानी का केंद्र बिंदु भी बन जाता है। He is dear to all, वो सबके लिए प्रिय होता है या सबका प्यारा होता है। ऑल वेलकम हिम, सभी उसका स्वागत करते हैं। टू देयर डोर्स, अपने अपने दरवाज़ों से, यानी सभी उसका अपने दरवाज़ों से स्वागत करते हैं, अभिनंदन करते हैं। देयरफॉर, इसलिए, postman is our favourite helper, इसलिए डाकिया हमारा सबसे प्यारा मददगार होता है। Students and friends, please like and share this video and don't forget to subscribe my channel Learn English with Hindi by Mansoor Ali. Thanks for watching.